हेलो स्टूडेंट्स, जो झारखंड बोर्ड ने सिलेबस जारी किया है साप्ताहिक एग्ज़ाम के लिए, यहाँ वीकली टेस्ट के लिए सिलेबस जारी किया है। तो वीकली टेस्ट का जो सिलेबस है, आप ये मान के चलो फाइनल एग्ज़ाम में है ना, लगभग यही सिलेबस से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछने वाला है। तो सेम सिलेबस आपके एग्ज़ाम के लिए भी होगा, क्योंकि ये chapter wise chapter weekly test का सिलेबस जारी किया है। ये रियल सिलेबस के नाम पर नहीं जारी किया है, ये वीकली टेस्ट के नाम पर जारी किया है। तो वीकली टेस्ट में जो जो टॉपिक यहाँ दिया हुआ है, हम लोग ये मानते हैं कि इसी टॉपिक से फाइनल एग्जाम में भी क्वेश्चन आएगा, क्योंकि जो टॉपिक टेस्ट के लिए सेलेक्ट किया हुआ है सारा टॉपिक लिखा हुआ है यहाँ पे। तो अगर सारा टॉपिक यहाँ पे लिखा हुआ है, जो जो टॉपिक इसमें सेलेक्ट किया हुआ है, मान लेते हैं कि वो सारे टॉपिक आप लोगों को ज़रूर एग्जाम में पूछेगा। तो ये क्या करके हम लोग सारे चैप्टर बाय चैप्टर डिस्कस करते जाते हैं। तो ये लिखा था कि जून में फर्स्ट सेकेंड डे, मतलब ये एग्ज़ाम होगा, जून में ये टेस्ट होगा, जुलाई में टेस्ट होगा। तो हमको ये डेट से कोई लेना देना नहीं, क्योंकि ये टेस्ट का डेट है, हमको उससे कोई मतलब नहीं है। स्कूल वाले सोचेंगे और स्कूल में एग्ज़ाम टेस्ट होगा, हम लोगों को इससे मतलब है कि हम लोग क्या-क्या हम लोगों को पढ़ना है। देखिए यहाँ तीन चार टॉपिक दिया, इसको अच्छे से समझिएगा। पहला टॉपिक मंथ लिखा है कि कौन सा मंथ में ये टेस्ट ऑर्गेनाइज किए जाएंगे। दूसरा वीक लिखा है कौन सा सप्ताह में होगा, तो जैसे दूसरा सप्ताह में और तीसरा सप्ताह में होगा और चौथा सप्ताह में और पांचवा सप्ताह में, ठीक है, फिफ्थ वीक में। अब यहाँ से देखिए ये लिखा है छः दिन का होगा, पाँच दिन का होगा, पाँच दिन का होगा, तीन दिन का होगा। इससे हमको कोई लेना देना नहीं, हम लोगों को इस टेस्ट से लेना देना नहीं, ये स्कूल में होगा, स्कूल वाले समझेंगे। हम लोगों को लेना देना है ये चैप्टर वन से कि चैप्टर वन के अंदर हम लोगों को क्या पढ़ना है। ध्यान दीजिएगा, एनपीओ आपके सिलेबस से डिलीटेड है। एनपीओ जो चैप्टर था आपके सिलेबस से क्या है, हटा दिया गया, अभी तक दिख नहीं रहा है। यहाँ से सीधा पार्टनरशिप से इंटर किया है। तो पार्टनरशिप में पहला चैप्टर अगर आप देखें एक्सरसाइज टू, एस के सिंह के बुक से अगर आप देखेंगे तो एक्सरसाइज टू है, ये पार्ट ए का एक्सरसाइज टू है और आपको पार्ट ए का एक्सरसाइज टू पढ़ना है। कोई दिक्कत किसी को? और एक्सरसाइज टू का नाम है accounting for partnership firm basic concept, जिसमें हम लोग क्या-क्या टॉपिक पढ़े थे। तो आप याद कीजिए, नेचर ऑफ पार्टनरशिप पढ़ चुके हैं, साझेदारी की प्रकृति क्या है, partnership deed, special aspect of partnership accounts, partnership account में कौन-कौन बनाने थे, maintenance of capital account of partners, distributed of profit between partners, guarantee of partners और पास्ट एडजस्टमेंट। तो अगर आप गौर से देखेंगे तो चैप्टर टू के अंदर यही पढ़े थे आप, एक भी टॉपिक चैप्टर टू के अंदर डिलीटेड नहीं है, कोई टॉपिक नहीं। आप बोलोगे सर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, भाई बिना इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग सीखे आप ये कर ही नहीं सकते, पीएल अप्रोप्रिएशन बना ही नहीं सकते बिना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल सीखे। तो इसलिए interest on capital, interest on drawing तो आना ही आना है। तो ये सारे टॉपिक्स हैं जो आपको क्वेश्चन में पूछा जाएगा। तो हम लोग मान लेते हैं कि सारे के सारे टॉपिक्स हम लोग को फाइनल अकाउंट तक आपको पढ़ना है इसमें, तो सारे टॉपिक हम लोगों को इसमें पढ़ने थे इस चैप्टर में। कोई भी इस टॉपिक में, इस चैप्टर में कोई भी टॉपिक डिलीट नहीं हुआ है। इसके अंदर लिखा है लर्निंग आउटकम्स, इसको आप पढ़ेंगे तो आपको क्या मिलेगा।
हम लोग यही चाहते हैं कि हम ये काम करेंगे तो क्या मिलेगा। बचपन से बार्गेनिंग करते हैं, पेरेंट्स से भी बार्गेनिंग करते हैं कि हम कर दिए तो क्या मिलेगा, तो लोग पूछ रहे हैं अगर आप ये पढ़ोगे तो मिलेगा, आप ये चीज़ पढ़ते जाते हैं, ये आपको पढ़ना खुद से, स्टूडेंट को पढ़ना है कि अगर हम इस टॉपिक को क्लियर करेंगे तो हमें क्या मिलेगा। जैसे गारंटी ऑफ पार्टनर पढ़ने से क्या मिलेगा, तो यहाँ देखिए सब चीज़ लिखा हुआ है कि क्या क्या इसके अंदर हम लोगों को आउटकम्स लेना है। तो ये स्टूडेंट के लिए है, स्टूडेंट इसको पढ़ेंगे। देखिए क्या लिखा है फर्स्ट में, after going through this unit the student will be able to, अगर इस यूनिट को स्टूडेंट पढ़ता है तो स्टूडेंट सक्षम होगा, capable to understand and explain the meaning of partnership, वो सक्षम होगा, उस, उस योग्य बन जाएगा कि वो पार्टनरशिप का मीनिंग बता सकता है, पार्टनरशिप फर्म का और उसका फीचर्स बता सकता है, डिस्क्राइब कर सकता है meaning and need of partnership deed, partnership deed क्या है, उसकी ज़रूरत क्या है, उसके कंटेंट क्या है, उसको डिस्क्राइब कर सकता है। तो ये तो पढ़ने के बाद आपके अंदर डेवलपमेंट होगा। तो एक स्टूडेंट अगर पढ़ता है तो उसके अंदर ये नॉलेज बढ़ेगा, ये वो बताने में सक्षम होगा। इसको बोलते हैं लर्निंग आउटकम्स। हम ये पढ़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, बात समझ गए। तो लर्निंग आउटकम्स हमारा काम नहीं बताना, ये आप पढ़ेंगे और आप खुद समझेंगे कि इस चैप्टर को पढ़ने से आपको क्या-क्या फ़ायदा मिलने वाला है। तो चैप्टर वन का टॉपिक देख लिए। तो अगर हम देखें बेसिकली तो पार्टनरशिप का जो एक्सरसाइज टू है, ठीक है, फर्स्ट चैप्टर पार्टनरशिप का और एक्सरसाइज टू है आपके बुक में, उसमें किसी भी तरह का कोई टॉपिक डिलीटेड नहीं है। चलते अब हम एक्सरसाइज आगे। अब अगला जो है उसमें हम लोगों को पढ़ना है modes of reconstitution of partnership. Reconstitution of partnership का मोड क्या होगा, अब इसमें आप याद करो क्या क्या पढ़े थे। इसको हम बोलते हैं चैप्टर टू के अंदर, चैप्टर टू ध्यान दीजिएगा। अब मोड्स पढ़ना है आपको, modes of reconstitution of partnership firm पढ़ाया गया आपके बुक के चैप्टर के हिसाब से नहीं मिलेगा। अब एस के सिंह का बुक पढ़ रहे या कोई भी बुक पढ़ रहे हो तो उसके हिसाब से चैप्टर ढूंढोगे नहीं मिलेगा, ये एन सी ई आर टी के हिसाब से चैप्टर है। तो एन सी ई आर टी में याद रखिएगा, पहला वो पढ़े रिकॉन्स्टिट्यूशन पढ़े थे, जिसमें आप पढ़े थे change in profit sharing ratio, sacrificing ratio, gaining ratio, उसमें एडमिशन ऑफ पार्टनर पढ़े, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग पढ़े, सेक्रीफाइसिंग पढ़े, गुडविल का वैल्यूएशन पढ़े, पढ़े। रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म में आप adjustment of accumulated profit and loss भी पढ़े, revaluation of asset and liability और एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल भी पढ़े हैं, याद कीजिए, पढ़ चुके हैं। ये रिकॉन्स्टिट्यूशन था, ये पूरा टॉपिक आपको पढ़ना है। तो माना जाएगा कि इसमें भी कुछ भी डिलीटेड नहीं है, सारा का सारा आपको पढ़ना है, इसमें भी कोई टॉपिक डिलीटेड नहीं है। तो जो रिकॉन्स्टिट्यूशन है इसमें कौन कौन चैप्टर आ गया, इसमें अगर आप अपने एस के सिंह के बुक्स के हिसाब से देखेंगे तो चैप्टर थ्री फोर फाइव सब ना आ गया, थ्री फोर फाइव सब इसमें शामिल हो गए। कोई दिक्कत किसी को? आगे हम लोग चलते हैं।
अब इसमें भी लर्निंग आउटकम्स दिया हुआ है कि अगर ये पढ़ेंगे तो आपको क्या फ़ायदा मिलेगा। लर्निंग आउटकम्स इसमें भी दिया है कि अगर पढ़ेंगे तो क्या फ़ायदा होगा। तो देखिए इसके बाद रिटायरमेंट दिया, इसमें change in profit sharing ratio of existing partner, याद कीजिए पढ़े हैं पुराने पार्ट साझेदारों के बीच में लाभ हानि विभाजन अनुपात में परिवर्तन तो पढ़ चुके हैं ना कि क्या होगा उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट अगर चेंज होगा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो सारे पार्टनर्स के बीच में, पढ़ चुके हैं। तो ये एडमिशन ऑफ पार्टनर पूरा खत्म हो गया। उसके बाद देखिए चैप्टर थ्री इसको हम लोग बोलते हैं रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर्स। तो पार्टनर अगर रिटायर करेगा तो क्या होगा, ये भी पढ़ा दिया गया है, ये आपके बुक के हिसाब से क्या होगा बताइए। टू था, थ्री फोर फाइव, ये क्या होगा सिक्स, इसमें डेथ भी है, डेथ भी है ना, तो सेवन भी इसमें आ जाएगा, मतलब पूरा कंप्लीट पार्टनरशिप आ जाएगा। इसमें देखिए क्या क्या टॉपिक है। तो पहले मरे हुए पार्टनर का अमाउंट निकालना है जो डेथ ऑफ पार्टनर में था, new profit sharing ratio, gaining ratio, treatment of goodwill, adjustment of revaluation of asset and liability. आगे क्या है, adjustment of accumulated profit and losses, disposal amount due to retiring partner, कि रिटायर पार्टनर को कैसे पैसा देंगे, लोन अकाउंट बताया था ना, रिटायर पार्टनर रिटायरमेंट में आपको लोन अकाउंट बताया गया, और एडजस्टमेंट ऑफ पार्टनर्स कैपिटल, ये पूरा कॉन्सेप्ट है। इसका मतलब है रिटायरमेंट भी पूरा पढ़ना है, कोई भी टॉपिक टच अनटच नहीं है, सारा टॉपिक इसमें आपको पढ़ना है। डेथ ऑफ पार्टनर कोई दिक्कत है। अब चैप्टर फोर देखो, इस बार जोड़ दिया गया डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। क्या जोड़ा गया, एनपीओ हटा दिया गया, उस जगह पे क्या जोड़ दिया गया, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। तो हम लोग पार्टनरशिप का डिसोल्यूशन पढ़ेंगे, ये जोड़ दिया गया चैप्टर फोर के अंदर, ये नया चीज़ है जो डिसोल्यूशन जोड़ दिया गया। इसमें आपको पढ़ना है dissolution of partnership, dissolution of firm, settlement of accounts और अकाउंटिंग ट्रीटमेंट। ये चार चीज़ है जो अभी तक हमारे यहाँ नहीं हुआ है, ये अभी बाकी है, याद रखिएगा। डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप इस बार जोड़ दिया गया आपके सिलेबस में, उस जगह पे एनपीओ हटा दिया गया, कोई दिक्कत किसी को। अब उसके आगे चलते हैं कंपनी में, तो एक नया टॉपिक डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप जोड़ा गया। पार्ट बी में चलते हैं, पार्ट बी जिसको हम लोग बोलते हैं, तो पार्ट बी के अंदर क्या क्या पढ़ना है, तो पार्ट बी के अंदर चैप्टर वन पढ़ना अकाउंटिंग फॉर शेयर कैपिटल, जिसमें आपको पढ़ना था features of company, kinds of company, share capital of a company, nature and classes of share, है ना, issue of share, accounting treatment उसका पढ़ना है, फॉरफीचर ऑफ शेयर पढ़ना है। उसके बाद डिबेंचर का मीनिंग पढ़ना है, डिफरेंस बिटवीन शेयर डिबेंचर पढ़ना है, टाइप्स ऑफ डिबेंचर पढ़ना है, इशू ऑफ डिबेंचर पढ़ना है। कहीं कोई दिक्कत है? ये इशू ऑफ शेयर और इशू ऑफ डिबेंचर की बात करते हैं। तो ये देखिए कोई भी टॉपिक अनटच रहा, कोई टॉपिक ऐसा जो पढ़ाया गया और वेस्ट हो गया नहीं है, सारा टॉपिक आपको पढ़ाएगा, सारे टॉपिक से क्वेश्चन आने वाले हैं, कहीं कोई दिक्कत? चलते थोड़ा और आगे, ओवर सब्सक्रिप्शन भी है, तो कहाँ क्या बचा, ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया, फॉरफीचर हो गया, है ना, फॉरफीचर है, इशू हो गया। इशू ऑफ डिबेंचर देखिए, डिबेंचर में issue of debenture for consideration other than cash, issue of debenture as collateral security पढ़ाया गया, terms of issue of debenture, interest on debenture, writing off discount, ये भी टॉपिक देखिए छूटा हुआ है हम लोग का, ये टॉपिक हम लोग छूट गया है डिबेंचर में।
तो हम लोग इस टॉपिक को देख लेंगे, राइटिंग ऑफ लॉस। उसके बाद रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर भी पढ़ना है, रिडम्पशन पेमेंट ये छूटा हुआ हम लोग का पूरा, ये भी आपको पढ़ना है डिबेंचर का रिडम्पशन के अंदर। कोई दिक्कत है? तो ये टॉपिक हम लोगों का भी छूटा हुआ है, याद रखना हम लोगों को। इसलिए हम लोग ये वीडियो पूरा बना दे रहे हैं ताकि आपको समझ आए कि क्या हमने पढ़ा। ये ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों स्टूडेंट के लिए। और कोई स्टूडेंट अगर ऐसे हैं जो अभी देख रहे हैं मेरे वीडियो को और अभी तक कहीं क्लास ज्वाइन नहीं किए, तो ऑनलाइन क्लास के लिए हमसे संपर्क कर सकते हैं, ऑफलाइन क्लास के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। Offline class Commerce World Hazaribagh Matwari petrol pump के पास होगा। और ऑनलाइन क्लास के लिए आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहाँ भी एप्लीकेशन का लिंक डाला होगा, और नहीं तो आप प्ले स्टोर में जाएंगे, Commerce World Hazaribag के नाम से एप्लीकेशन है, उसको आप इंस्टॉल कर लेंगे और वहाँ मेरा दिया हुआ नंबर है, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, या तो वहीं से स्टोर से आप डायरेक्ट परचेज कर सकते हैं जो भी कोर्स आप लेना चाहते हैं। अब चलते हैं हम लोग financial statement of a company. एक कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये हम लोग अभी पढ़ ही रहे हैं, इसमें तो पढ़ना क्या है, meaning of financial statement, nature of financial statement, objective of financial statement, types of financial statement, usage and importance of financial statement, limitation of financial statement और फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस के अंदर ये सब पढ़ना था। कोई दिक्कत है? देख लीजिए tools of analysis of financial statement, जिसमें आपको क्या पढ़ना है, comparative statement, common size statement. देख रहे हो थ्योरी पार्ट ज़्यादा दिया है, आप गौर करना कि थ्योरी पार्ट इसमें ज़रूर डाला है, इसका मतलब हर थ्योरी पार्ट को आपको ध्यान देके पढ़ना होगा। अब आपको लिखा है गया meaning and analysis of financial statement, question यहाँ से भी डाल देगा। अब आप न्यूमेरिकल पढ़ के हीरो बनने जाएंगे तो यहाँ जीरो हो जाएंगे, क्योंकि न्यूमेरिकल पोर्शन बहुत कम दिया है, थ्योरेटिकल पोर्शन ज़्यादा दिया है। तो हम लोग को थ्योरेटिकल पोर्शन को भी देखना होगा, ये आपके पास होना ही चाहिए और आपको इसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करनी चाहिए कि ये, ये टॉपिक हम लोगों को पूरा कंप्लीट करके जाना है ताकि कोई दिक्कत ना आए। अब comparative common limitation of financial statement के बाद ये सब हम लोग पढ़ेंगे, comparative statement, common size statement, उसके बाद अकाउंटिंग रेशियो में आएगा। रेशियो में आपको पढ़ना है meaning of accounting ratio, objective of accounting ratio, advantage. देखो खाली थ्योरी डाला है चार, उसके टाइप्स ऑफ रेशियो, रेशियो में चार तरह का रेशियो होता है, चारों पढ़ना है। पहला कौन सा रेशियो है? चार तरह का रेशियो होता है। पहले मीनिंग पढ़ना है, ऑब्जेक्टिव पढ़ना है, एडवांटेज पढ़ना है, लिमिटेशन पढ़ना है। टाइप्स ऑफ रेशियो में पहला रेशियो ये होता है लिक्विडिटी, सॉल्वेंसी, एक्टिविटी, ठीक है, कहीं भी कुछ डिलीटेड नहीं है। लिक्विडिटी, सॉल्वेंसी, एक्टिविटी और एक रेशियो और होता है जिसका नाम है प्रॉफिटेबिलिटी, तो वो भी देखिए यहाँ पे पढ़ना है, प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो, चारों रेशियो आपको पढ़ना है। उसके आगे है cash flow statement, last chapter. Last chapter क्या है? Cash flow statement. तो कैश फ्लो स्टेटमेंट के हिसाब से क्या पढ़ना है? कैश फ्लो स्टेटमेंट जो हमारा चैप्टर है उसमें आपको पढ़ना है objective of cash flow statement, advantage, cash flow cash और कैश इक्विवेलेंट आइटम क्या होता है, कैश फ्लो क्या होता है, कितने तरह की एक्टिविटी में बांटते हैं, कैश फ्लो ऑपरेटिंग एक्टिविटी कैसे होगा, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, फाइनेंसिंग एक्टिविटी कैसे, और preparation of cash flow statement. तो अगर पूरे सिलेबस को देखा जाए तो कंक्लूजन के तौर पर यह कह सकते हैं कि आपके सिलेबस में कुछ भी डिलीटेड नहीं है। बस ध्यान ये रखना है कि पहले सिलेबस में एनपीओ पढ़ना था और डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप नहीं पढ़ना था पहले।
आप लोगों को क्या किया, एनपीओ हटा दिया, उस जगह पे डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप डाल दिया, बाकी एक शब्द इफ बट कुछ भी घटा नहीं है। तो लोग बोलता है कि 70-30% सिलेबस कम हो गया, ऐसा सोचना कॉमर्स के स्टूडेंट के लिए अकाउंट सब्जेक्ट में गलत होगा। आपको कोई टॉपिक अनटच नहीं है, इसलिए हर टॉपिक को पढ़िए। बस अंतर ये था कि पिछले साल एनपीओ का क्वेश्चन पूछा जाता था, इस बार जो क्वेश्चन पूछा जाएगा डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप का पूछा गया। तो भाई एक हटाया तो एक डाल ही दिया, तो सिलेबस में कोई भी कटौती नहीं हुई। फाइनली हम लोग पूरा सिलेबस देखने के बाद ये डिसाइड करेंगे कि अकाउंट्स के सिलेबस में ट्वेल्थ क्लास में किसी तरह का कोई डिडक्शन नहीं हुआ है। सब कुछ पढ़ना है आपको, कोई दिक्कत है? हम लोग एक और सब्जेक्ट का सिलेबस डिस्कस करेंगे। सिलेबस को डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सिलेबस आप नहीं जानते तो पढ़ेंगे क्या, कंटेंट क्या पढ़ेंगे। स्टूडेंट के दिमाग में सिलेबस एकदम परफेक्टली रहना चाहिए। तो जो बच्चे नए हैं इस चैनल में, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और हम लोग अब चलते हैं एक और सिलेबस की तरफ, तो दूसरे सिलेबस को हम लोग अगले वीडियो में डालेंगे।